नमस्कार, मैं अनुराधा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर जिसका नाम है BesimpleAnu। आज की वीडियो में लेकर आई हूँ कि आप घर पे सोप पेपर कैसे तैयार कर सकते हैं। और यकीन मानिए बहुत आसानी से घर पर दो बस एक चीज़ से ही आप अपना सोप पेपर तैयार कर सकते हैं। और जो सोप पेपर बनाने के लिए चीज़ें चाहिए वो मुझे लगता है आज के टाइम में आपके घर में ज़रूर होंगी, हर घर में ही होंगी। एक तो हमें चाहिए हैंड वॉश और एक हमें चाहिए इस तरीके का नैपकिन पेपर। तो नैपकिन पेपर पे करना कुछ भी नहीं है, मैं इस ब्रश से मैं लगाऊंगी। तो मैंने एक बोल में अपना ये निकाल के रखा हुआ है हैंड वॉश और मैं इसको इस पेपर पे डाल देती हूँ और इसको हम अच्छे से फैला देंगे सब तरफ। मैंने एक बार इसको लगा के रख दिया था, पर आपको दोबारा दिखा रही हूँ लगा के कि ज़्यादा हो जाएगा तो अच्छा है कि एक बार जब इसकी एक लेयर सूख जाएगी तो दूसरी लेयर मैंने इसके ऊपर लगा रही है, लगाई है ताकि ये थोड़ा ज़्यादा हो जाए, नहीं तो आपको दोनों साइड से लगाना पड़ेगा। जैसे एक बार आपने इस साइड लगा दिया तो फिर पलट के आपको दूसरी साइड भी लगाना पड़ेगा। बट मैंने इस पर एक साइड से ही इसको दो बार लगा दिया है, तो अब इसकी जो बैक साइड है उस पर लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये देख सकते हैं अंदर तक ये पेपर जो है पूरा भीग गया है हमारे हैंड वॉश से। तो इसको मैंने अच्छे से फैला दिया है। अच्छा, इसको अगर आप धूप में सुखाएंगे तो मेरे ख्याल से एक, एक डेढ़ घंटे में ये पेपर पूरा सूख जाएगा। अगर आप अंदर रख, रख कर ही इसको सुखाएंगे तो एक दिन लगेगा इसको सूखने में। तो मैंने कुछ पेपर तैयार करके रखे हुए हैं। तो जो मैंने अपने सोप पेपर बना के तैयार रखे हैं उसको मैंने कटिंग करके भी रखा हुआ है। ये मैंने दो नैपकिन पेपर थे, उन पे हैंड वॉश लगा के और सुखा के उनको रखा हुआ था। तो ये मैंने कटिंग करके रखे हुए हैं। और कटिंग आप इतनी मतलब इस हिसाब से कीजिएगा कि इस तरीके से जब आप एक कवर बनाएंगे इनका, ये मेरे बेटे की नोटबुक थी तो उसका जो पूरी वो भर गई थी, तो मैंने उसका ऊपर का जो फ्रंट वाला जो उसका कवर था वो मैंने काट के और ये निकाल लिया ताकि मैं अपने जो सोप पेपर हैं वो इसमें लगा सकूं। और ये भी देखना है कि इनकी लंबाई चौड़ाई इतनी होनी चाहिए कि इसमें आप आराम से ये फिट हो जाएं। तो ये देखिए मेरे इसमें आराम से ये आ रहे हैं। अच्छा, ये ऐसे अगर हम रखेंगे तो ये पूरे में आपके जो पर्स है उसमें ये सोप पेपर जो है वो बिखर जाएंगे। तो इनको रोकने के लिए कुछ भी नहीं करना, बस एक स्टेपलर से हम इन्हें एक स्टेपलर की पिन से इसको रोक देंगे इस तरह से। ये हो गया। अब आप जितना आपको यूज़ करना है उतना आप एक पेपर खींच लिए निकाल के और आप अपने हाथ आराम से धुल सकते हैं। बस थोड़ा सा पानी आप लगाना है और उसके बाद में इसमें आराम से आपके पूरे झाग बन जाएंगे और दोनों हाथ अपने आराम से आप जो है वो धुल सकते हैं। तो कई बार क्या होता है कि जब हम ट्रैवलिंग के लिए कहीं जा रहे होते हैं, जो किसी रेस्टोरेंट में या ढाबे पे जो हम खाना खाने या नाश्ता करने के लिए रुकते हैं, तो वहाँ का जो हैंड वॉश है या साबुन होता है वो छूने में थोड़ा डर लगता है कि ये पता नहीं कितने लोगों के इस पर हाथ लगे होंगे। तो इस तरह से सोप पेपर आप तैयार करके अपने पर्स में रख सकते हैं। बिना किसी और के हैंड वॉश या साबुन को छुए बिना आप आराम से अपने हाथ धुल सकते हैं। और बहुत आसानी से दो तीन, दो चीज़ों से इसे आप बना लेंगे। एक नैपकिन पेपर चाहिए, मैंने नैपकिन पेपर पर लगाया, बट अगर आपके पास नैपकिन पेपर नहीं है तो कोई भी जो पतला पेपर होता है उस पर आप अपना हैंड वॉश लगा के आप सुखा के और अपने हिसाब से कटिंग करके आप रख सकते हैं। कितना बड़ा कितना छोटा करना है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये रही आज की video. Video कैसी लगी है मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है video तो video शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अगर कोई अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये रही मेरी आज की video. Thank you, thank you for watching. नमस्कार।